नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार शिक्षक नियुक्ति परीक्षा रिजल्ट को लेकर BPSC अध्यक्ष का बयान। बक्सर रेल हादसे की पहली जांच रिपोर्ट आई सामने। नीतीश कैबिनेट की बैठक में 8 एजेंडों पर लगी मुहर। विश्व कप 2023 के पॉइंट्स टेबल पर भारत तीसरे नंबर पर। सपना ने National Open Athletics Championship में जीता silver. इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज है विश्व अंडा दिवस। आज यानी कि 13 अक्टूबर को विश्व अंडा दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। बता दें कि अंडा दिवस को मनाने का निर्णय अंतर्राष्ट्रीय अंडा आयोग वियना उन्नीस सौ छियानवे के कॉन्फ्रेंस में लिया गया, ताकि लोगों को अंडा की महत्ता एवं उसके लाभ की जानकारी दी जा सके। मालूम हो कि एक सामान्य अंडा में लगभग 70 कैलोरी ऊर्जा एवं उच्च गुणवत्ता वाली प्राकृतिक प्रोटीन की मात्रा 6 ग्राम पाई जाती है। इसके अलावा वसा की मात्रा 4.5 ग्राम, जिसमें 1.5 ग्राम संतुलित वसा और 2 ग्राम असंतुलित वसा पाए जाते हैं। इसके साथ ही अंडा में अन्य कई प्रकार के खाद्य पदार्थ जैसे vitamin A, D, E, K, B two, B six, B twelve, folate एवं अन्य मिनरल्स जैसे कैल्शियम, फास्फोरस, सेलेनियम, जिंक इत्यादि पाए जाते हैं, जो मनुष्यों के स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभदायक हैं। बिहार शिक्षक नियुक्ति परीक्षा रिजल्ट को लेकर BPSC अध्यक्ष का बयान। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा एक दशमलव सात शून्य लाख रिक्त पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति के लिए ली गई परीक्षा के रिजल्ट का अभ्यर्थियों के द्वारा बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। लेकिन अब इसी बीच इस परीक्षा के रिजल्ट को लेकर BPSC के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है कि विश्वास करे या न करे, टी आर ई परिणामों की घोषणा में तिरालीस गुना अड़तीस बराबर एक हजार छह सौ चौंतीस योग्यता सूची तैयार करना शामिल है। अभ्यर्थी धैर्य रखें और हमें अपना काम करने दे। बता दें कि ऐसी उम्मीद की जा रही है कि इसका रिजल्ट 15 या 16 अक्टूबर को BPSC की ओर से जारी किया जा सकता है। हालांकि इसको लेकर कोई आधिकारिक सूचना जारी नहीं की गई है। सपना ने National Open Athletics Championship में जीता silver. कर्नाटक में चल रही बासठवीं National Open Athletics Championship के 100 मीटर हर्डल स्पर्धा में नेशनल और इंटरनेशनल टूर्नामेंट में दर्जनों मेडल अपने नाम करने वाली सपना कुमारी ने तेरह दशमलव चार सात सेकंड में अपना दौर पूरा कर silver मेडल जीता है। मालूम हो कि सपना कुमारी पहले झारखंड की ओर से खेलती थी, लेकिन पिछले महीने उसने झारखंड एथलेटिक्स संघ से एनओसी लेकर बिहार से जुड़ने का निर्णय लिया था। वहीं अब सपना गोवा में होने वाले नेशनल गेम्स में बिहार का प्रतिनिधित्व करेंगी। वहीं सपना कुमारी के इस जीत पर बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन शंकरन, निदेशक सह सचिव पंकज राज, बिहार एथलेटिक्स संघ के सचिव लियाकत अली, बिहार ओलंपिक संघ के सचिव मुश्ताक अहमद आदि के द्वारा बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई हैं। राज्य में दस हजार के करीब पहुंचा dengue के मरीजों का आंकड़ा। राज्य में dengue के मामलों में लगातार वृद्धि होती जा रही है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग इसको लेकर पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि राज्य में इस साल अब तक नौ हजार आठ सौ छियानवे dengue के मरीज मिल चुके हैं, जिसमें इस महीने dengue मरीजों का आंकड़ा तीन हजार एक सौ इकसठ है। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सबसे ज्यादा मरीज बिहार की राजधानी पटना से मिले हैं, जहां एक सौ चौवन नए मरीज मिले हैं। वहीं इसके अलावा सारण में सोलह, वैशाली और भागलपुर में तेरह, पश्चिमी चंपारण में दस और बेगूसराय में dengue के आठ मरीज मिले हैं। इसके अलावा बीते चौबीस घंटे में dengue के दो सौ छियानवे नए मरीज मिले हैं। राज्य के बारह सरकारी मेडिकल कॉलेजों में दो सौ छियासी मरीजों का उपचार चल रहा है।
फर्जी जमाबंदी करने वाले कर्मियों पर दर्ज होगी FIR. भूमि सुधार उप समाहर्ता की बैठक में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव जय सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बहुत जल्दी उन कर्मियों को लेकर एक पत्र निर्गत करेगा जो बिहार में फर्जी तरीके से जमाबंदी कायम करते हैं। बता दें कि अगर कर्मी दोषी पाया जाता है और उसके खिलाफ कोई प्रमाण मिलता है तो उन पर जालसाजी की धाराओं में FIR दर्ज की जाएगी। इसको लेकर विभाग की ओर से तैयारी की जा रही है। इसके साथ ही उन्होंने इस बैठक में वासरहित भूमि का सर्वे इकतीस अक्टूबर तक पूरा करने का निर्देश दिया है। वहीं इसके अलावा बहुत जल्दी विभाग में दाखिल खारिज ऑनलाइन आवेदन में हुई त्रुटि को सुधारने के लिए नई व्यवस्था लागू होगी। B.ED अभ्यर्थियों की याचिका पर SC में टली सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बिहार के मिडिल स्कूलों में चल रहे शिक्षक नियुक्ति में B.ED डिग्री धारक अभ्यर्थियों को वर्ष एक से पाँच में शामिल करने की मांग को लेकर दायर रीट याचिका की सुनवाई को डाल दी गई है और अब इस मामले को चीफ जस्टिस के बेंच ट्रांसफर कर दिया गया है। बता दें कि इसको लेकर बिहार सरकार की तरफ से नई एसएलपी दायर की गई थी। सुप्रीम कोर्ट में आज याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि इस मामले में सुनवाई उसी बेंच में होनी चाहिए जिसने राजस्थान के मामले में सुनवाई की थी। वकील का कहना है कि इस मामले को जस्टिस अनुरोध बॉस के बेंच में लिस्ट किया। इसके बाद आज इस मामले की सुनवाई कर रहे जस्टिस ए एस बोपन्ना एवं एम सुंदरेशन की खंडपीठ इस मामले को चीफ जस्टिस के पास भेज दिया। इसके बाद अब इस मामले की सुनवाई किस बेंच में होगी, इसका फैसला चीफ जस्टिस को करना है। अब इस मामले की सुनवाई कब होगी, इसको लेकर फिलहाल कोई तारीख तय नहीं की गई है। खाद्य निगम के सहायक प्रबंधक के दो ठिकानों पर EOU की रेड। आय से अधिक संपत्ति मामले को लेकर आर्थिक अपराध इकाई की टीम के द्वारा खाद्य निगम के सहायक प्रबंधक शिशिर कुमार वर्मा के ठिकानों पर रेड मारी गई है। बता दें कि आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा खाद्य निगम के सहायक प्रबंधक के बिहार की राजधानी पटना और बेतिया में स्थित आवास पर रेड मारी गई है। इसके अलावा इनके कार्यालय में भी छापेमारी की गई। बताया जा रहा है कि सहायक प्रबंधक शिशिर कुमार वर्मा के ऊपर एक प्रतिशत अधिक संपत्ति रखने का मामला सामने आया है, जिसके बाद आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा आज उनके ठिकानों पर छापेमारी की गई। बक्सर रेल हादसे की पहली जांच रिपोर्ट आई सामने। बिहार के बक्सर में हुई रेल हादसे की पहली जांच रिपोर्ट सामने आ गई है, जिसमें इस घटना के पीछे इंजीनियरिंग विभाग की लापरवाही बताई गई है। बता दें कि रिपोर्ट के अनुसार जिस जगह हादसा हुआ था वहां पटरियां तहस नहस पाई गई हैं और हादसे के वक्त ट्रेन की गति 112 किलोमीटर प्रति घंटे थी और यही वजह रही कि ट्रेन के इंजन सहित सभी बोगियां पटरी से उतर गई। वहीं रिपोर्ट में घटना का समय रात नौ बजकर इक्यावन मिनट बताया गया है और इस हादसे में करीब बावन करोड़ बीस लाख से अधिक रुपए का नुकसान हुआ है। यह आंकड़ा निरीक्षण को आए सीआरएस व रेलवे बोर्ड की संयुक्त टीम के द्वारा जारी की गई है। वहीं अब रिपोर्ट सौंपे जाने के बाद रेल मंडल व जोन के कई अफसरों पर बड़ी कार्रवाई हो सकती है। नीतीश कैबिनेट की बैठक में आठ एजेंडों पर लगी मुहर। आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा विशेष कैबिनेट की बैठक आयोजित की गई, जिसमें विभिन्न विभागों से जुड़े कुल आठ एजेंडों पर मुहर लगाए गए, जिसमें बिहार पंचायत सेवा नियमावली 2010 के नियम दो, तीन, चार एवं सात में संशोधन करने के संबंध में स्वीकृति दी गई है। वहीं इंदिरा गांधी आयुर्वेद विज्ञान संस्थान पटना के क्षेत्रीय चक्षु संस्थान के लिए विभिन्न विभागों के शैक्षणिक एवं गैर शैक्षणिक कुल एक सौ उनचास अतिरिक्त पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है। राष्ट्रीय सुरक्षा के दृष्टिकोण के जीएफआर दो हज़ार सत्रह के अनुरूप बिहार वित्त नियमावली 150 के नियम 30 को संशोधित करने के संबंध में स्वीकृति दी गई है। वहीं राज्याधीन सेवाओं में प्रोन्नति के पदों पर योग्य कर्मियों को कार्यकारी प्रभार देने के संबंध में भी फैसला लिया गया है। इसके साथ ही कई अन्य फैसलों पर भी स्वीकृति दी गई।
आरजेडी को राष्ट्रीय पार्टी बनाने को लेकर Tejashwi Yadav का बयान। बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav अब केरल से बिहार की राजधानी पटना पहुंच चुके हैं। बता दें कि पटना पहुंचने के बाद उन्होंने आरजेडी को राष्ट्रीय पार्टी बनाने को लेकर कहा कि हम लोगों की कोशिश है कि लालू के विचारधारा को आगे करे और राजद को राष्ट्रीय पार्टी बनाने के लिए हम लोगों की कोशिश लगातार जारी है। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में केरल में विधायकों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। इसके साथ ही उन्होंने बक्सर में हुए रेल हादसे पर शोक व्यक्त करते हुए कहा कि इस मामले को हम लोगों के द्वारा लगातार मॉनिटरिंग किया जा रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की भी नजरें बनी हुई हैं। सभी लोगों को सही सलामत बाहर निकालने का काम किया जा रहा। Darbhanga Airport को लेकर विमानन मंत्री ने दी जानकारी। Darbhanga Airport पर लो विजिबिलिटी में भी सुगम विमान परिचालन में लेकर जरूरी उपकरण स्थापित करने की मांग को लेकर बिहार बीजेपी के वरिष्ठ नेता सह विधायक नीतीश मिश्रा के द्वारा केंद्रीय विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया को पत्र लिखा गया था, जिसके जवाब में विमानन मंत्री के द्वारा कहा गया है कि अप्रैल 2024 तक भारतीय वायुसेना द्वारा कैट दो लाइटिंग प्रणाली लगाने के काम को पूरा कर दिया जाएगा, जिसके बाद विमानों के कम दृश्यता में रद्द होने की शिकायत भी दूर हो जाएगी और साथ ही रात में लैंडिंग भी हो सकेगी। इसके साथ ही Darbhanga Airport पर सुगम जांच हेतु एक अतिरिक्त एक्सरे मशीन और बैठने की क्षमता 150 से बढ़ाकर 240 की जाएगी। Tej Pratap के तलाक केस में कोर्ट का सख्त निर्देश। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और बिहार सरकार में पर्यावरण मंत्री Tej Pratap और ऐश्वर्या तलाक मामले में बिहार की राजधानी पटना के कोर्ट के द्वारा Tej Pratap को घरेलू हिंसा का दोषी माना है और एक महीने का अल्टीमेटम दिया है। इसके साथ ही कोर्ट के द्वारा इस मामले को लेकर आदेश दिया गया है कि ऐश्वर्या के रहने की व्यवस्था, घर का किराया, बिजली का बिल समेत सभी खर्च Tej Pratap द्वारा उठाए जाएंगे। इसके अलावा कोर्ट की ओर से Tej Pratap यादव को किसी तरह की घरेलू हिंसा न करने का भी आदेश दिया गया है। बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को आयोजित की गई है। CM Nitish ने Rabi Mahabhiyan-2023 प्रचार रथों को हरी झंडी दिखाकर किया शुभारंभ। आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मुख्यमंत्री सचिवालय से Rabi Mahabhiyan-2023 प्रचार रथों को हरी झंडी दिखाकर शुभारंभ किया गया। इस दौरान इस कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि के रूप में उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav भी शामिल हुए। वहीं इस कार्यक्रम की अध्यक्षता कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत के द्वारा की गई थी। बता दें कि इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य किसानों को खरीफ फसल की तकनीकी जानकारी देना, कृषि विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की जानकारी देना, रबी में अनुदानित दर पर उत्पादन वितरण की जानकारी देना, जलवायु अनुकूल कृषि कार्यक्रम से संबंधित जानकारी देना, फसल अवशेष प्रबंधन के प्रति जागरूकता, जैविक खेती का प्रोत्साहन, फसल विविधीकरण पर विशेष जानकारी और चतुर्थ कृषि रोड मैप के विभिन्न आयामों की जानकारी देना है। सीएम से मिलकर राबड़ी आवास पहुंचे Lalan Singh. मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार आज जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलकर लालू प्रसाद से मिलने के लिए राबड़ी आवास पहुंचे। ऐसे में अब बिहार की राजनीति में एक बार फिर से नया चर्चा शुरू हो गया है। मालूम हो कि इससे पहले भी पिछले सप्ताह Lalan Singh लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए पहुंचे थे, लेकिन उस दौरान लालू यादव का पूरा परिवार लैंड फॉर जॉब मामले में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के सामने पेश होने के लिए दिल्ली पहुंचे हुए थे, जिसके कारण Lalan Singh को वापस लौटना पड़ा था।
ऐसे में आज एक बार फिर से Lalan Singh Rabri आवास से मिलने पहुंचे हैं। विश्व कप 2023 के पॉइंट्स टेबल पर भारत तीसरे नंबर पर। विश्व कप 2023 में भारत अपना अगला मैच कल यानी कि 14 अक्टूबर को पाकिस्तान के साथ खेलने वाला है। ऐसे में इस मैच से पहले भारत अभी विश्व कप 2023 के पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर काबिज है। बता दें कि भारत का रन रेट प्लस एक दशमलव पाँच शून्य शून्य है। वहीं इस पॉइंट टेबल पर पहले स्थान पर रन रेट प्लस दो दशमलव तीन छह शून्य के साथ दक्षिण अफ्रीका है। वहीं पाकिस्तान प्लस शून्य दशमलव नौ दो सात रन रेट के साथ इस पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पर है। इसके अलावा इस पॉइंट टेबल पर सबसे नीचे माइनस एक दशमलव नौ शून्य सात रन रेट के साथ अफगानिस्तान है। आज से इवनिंग न्यूज में हम अपने दर्शकों के लिए एक खास सेगमेंट ला रहे हैं, जिसमें हम न्यूज बुलेटिन के अंत में अपने दर्शकों से पांच सवाल पूछेंगे। यह सवाल इसी न्यूज से जुड़ा होगा। ऐसे में आपको इन सभी न्यूज को ध्यान से सुनना है और इसका सही सही जवाब देना है। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वाले यूजर का नाम हम वीडियो के लास्ट में लेंगे। हमारा पहला सवाल है, Sapna ने किस चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता है? ऑप्शन ए बासठवीं National Open Athletics Championship, option B Asian Games 2023, option C Olympic Game, option D राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय चैंपियनशिप। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बासठवीं नेशनल Open Athletics Championship. अगला सवाल, आज Nitish cabinet की बैठक में कितने एजेंडों पर मुहर लगी? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी तेरह, ऑप्शन सी चौदह, ऑप्शन डी आठ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी आठ। अगला सवाल, विश्व अंडा दिवस मनाने का निर्णय किस वर्ष किया गया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सतासी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानवे, ऑप्शन डी उन्नीस सौ संतानवे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानवे। अगला सवाल, विश्व कप 2023 के पॉइंट टेबल पर पहले नंबर पर कौन सी क्रिकेट टीम है? Option A Bharat, option B Afghanistan, option C New Zealand, option D दक्षिण अफ्रीका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दक्षिण अफ्रीका। अगला सवाल, भारत के केंद्रीय विमानन मंत्री कौन है? Option A Jyotiraditya M Scindia, option B doctor Mansukh Mandaviya, option C Anurag Singh Thakur, option D Dharmendra Pradhan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ज्योतिरादित्य एम सिंधिया। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, नीतीश कुमार, मोहम्मद नेशर आलम, मोहम्मद असलम, अर्चना कुमारी, विनय कुमार, राजीव कुमार, राजेश सोंथालिया, कुमुद कुमार, सुधीर पासवान, बिमलेश कुमार, हसनैन, निक्कू कुमार, अर्जुन राम, राकेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार विश्व कप 2023 में अब तक भारत का प्रदर्शन कैसा रहा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।